हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing होने वाली है। एंड तक देखनी है ये वीडियो और वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना। एंड तक देखेंगे तो काफ़ी इन्फॉर्मेशन यहाँ से आज आप कलेक्ट कर पाएंगे। ओके दोस्तों, तो एंड तक देखिएगा वीडियो को, ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ध्यान रखिएगा, वीडियो को लाइक करना है, पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलना है। इनकेस अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। इससे आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी अपकमिंग वीडियोज़ की और हमको मोटिवेशन मिला करेगी कोई भी नई वीडियोज़ बनाने के लिए। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों दोस्तों तो आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। तो सबसे पहले आज की ऐप मैं आपको बताता हूँ जो आपको मिल जाएगी प्ले स्टोर पे ईजीली। ओके दोस्तों, आपको जाना है प्ले स्टोर पे और सर्च करना है True Amps के नाम से। ओके दोस्तों, ये आपको मिल जाएगी True Amps के नाम से। यहाँ पे दिख जाएगा आपको Edge Lighting के नाम से आपको देखने को मिल जाएगा। इसे आपको ओपन कर लेना है। क्या ये ऐप है, क्या इसके बारे में है, मैं डिटेल में आपको बता देता हूँ। इसको आपको सबसे पहले ओपन कर लेना है। दोस्तों आप जैसे ही आप जैसे ही यहाँ पे करते हैं, जैसे ही इस ऐप को ओपन करते हैं तो ये आपको इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इस ऐप का काम क्या है मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों इस ऐप का काम सिर्फ इतना है, यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, जैसे ही आप चार्जिंग वगैरह करते हैं अपने फ़ोन को, तो दोस्तों चार्जिंग बहुत आम तरीके से शो करती है आपके, सिर्फ आपके में आप प्लग करते हैं और ऊपर आके चार्जिंग आपकी थोड़ी सी शो हो जाती है। आप चाहते हैं कुछ इनोवेटिव, कुछ अच्छे तरीके से UI आपके सामने प्रेजेंट हो, तो आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं और डिफरेंट तरीके से इस ऐप की मदद से आपका जो चार्जिंग के बाद का जो UI होगा वो बहुत इंप्रेसिव होगा। आप यहाँ पे जाके अपने आप उसे सेट कर सकते हैं और अपने आप उसे अच्छे तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन है। आप जैसे ही प्रीव्यू के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे इस तरीके से जब भी आप चार्जिंग करेंगे तो आपकी चार्जिंग इस तरीके से शो होगी। टाइम शो करेगा, आपका जो भी डेट है, डे है या फिर चार्जिंग परसेंट है वो आपको शो करेगा। लेकिन दोस्तों ये छोटी बात है अभी। इसके अलावा यहाँ पे आप कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ें ऐड, जैसे कि जनरल में जाके आप सारी चीज़ें ऐड करना चाहते हैं, यूनिट्स वगैरह मैट्रिक्स में आनी चाहिए, यूनिट्स वगैरह अगर आप चाहते हैं शो होना तो किस वे में शो होना चाहते हैं तो ये आप कर सकते हैं। फॉन्ट स्टाइल आप चूज़ कर सकते हैं, फॉन्ट स्टाइल जो भी आप चूज़ करेंगे वो वहाँ पे शो होगी। कलर आप जो भी आप चूज़ करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली। येलो करना चाहते हैं येलो कर सकते हैं।
ओके दोस्तों, फिंगरप्रिंट अनलॉक करना चाहते हैं इस, इस डिवाइस को, ओके दोस्तों, स्क्रीन के बेसिस पे, तो आप वो यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा बैटरी लेवल का अलर्ट यहाँ पे जैसे कि डिसेबल है, यहाँ पे आप उसे साउंड अलार्म में या फिर शो edge lighting के बेसिस पे आप यहाँ पे उसे ऑन कर सकते हैं। ये ऑन करना ज़रूरी है। ओके दोस्तों, तो काफ़ी कूल है ये एप्लीकेशन, आप इसे यूज़ कर लीजिएगा। यहाँ से ऊपर का ऑप्शन आपको ये वाला जो है ऑफ मिलेगा, आपको ये ऑन कर लेना है। ओके दोस्तों, और एक्टिव वाया, यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, वायर्ड कनेक्शन और वायरलेस कनेक्शन, लेकिन तीसरा ऑप्शन मिलेगा दोनों के कनेक्शन पे। ओके दोस्तों, आप इसे ऑन कर लीजिएगा। और यहाँ पे नीचे सेटिंग है कि आपको यहाँ पे क्लॉक डेट देखनी है या नहीं देखनी है, तो आप इन्हें ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो टाइम टू चार्ज यानी कितना टाइम लगेगा इसे चार्ज होने में, इसे आप ओपन करके चेक कर सकते हैं। लेकिन कुछ फीचर्स के लिए ये आपसे प्रो फीचर मांगता है, यानी कि प्रो वर्जन मांगता है, तो आपको ये कर परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, आप बिना उसके भी काम चला सकते हैं। ब्लॉक स्टेटस बार अगर आपको चाहिए तो इसे आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। म्यूज़िक कंट्रोल वगैरह देखना वो आपके ऊपर है। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं। इसके अलावा एनिमेशन की बात करें तो यहाँ पे कलर कोडेड, कलर कोडेड चाहिए, कस्टम फिल्टर चाहिए तो ऑफ या ऑन कर सकते हैं। साइज़, साइज़ यानी कि जो भी उसका साइज़ होगा, जैसे कि अभी काफ़ी बड़ा शो हो रहा था, चलिए मैं इसे थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, नाइनटीन डी पी का कर लेता हूँ। और चार्जिंग स्टाइल यहाँ पे बहुत सारी दे रखी है, चलिए मैं इसे स्पेयर में कर देता हूँ। अभी हालांकि स्पेयर के लिए ये प्रो वर्जन मांग रहा है, तो आपको कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है, आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं। चलिए एक बार यूज़ करके देख लेते हैं। हालांकि बाकी सब डिसेबल करेंगे तो आपको एक सर्कल इसका वो मिल जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए यहाँ पे आके प्रीव्यू करके देखते हैं। प्रीव्यू करेंगे तो चीज़ें चेंज होने, देखिए अब काफ़ी चीज़ें चेंज हो गई हैं। सर्कल जैसे कि गायब हो चुका है, मैंने डिसेबल कर दिया था। ओके दोस्तों, आप सर्कल को इनेबल कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपके परसेंटेज वगैरह सारी चीज़ें देखने को आपको मिल जाएंगी। ओके दोस्तों, काफ़ी कूल है ये एप्लीकेशन। यहाँ से आपको सेटिंग पे जाके चीज़ें चेंज करनी है और इनको आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो amazing लगी ना ये एप्लीकेशन, काफ़ी अच्छी है, मुझे बहुत अच्छी लगी ये एप्लीकेशन, तो आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसके अलावा और भी बहुत कुछ है यहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए, जैसे कि नोटिफिकेशन सेटिंग्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। अपार्ट ऑफ इट यहाँ पे अगर आपको वेदर देखना है, वेदर ऑन करना है, जब भी आप चार्ज करें तो उसको आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं, बस उसके लिए आपको प्रो फीचर चाहिए होता है। ओके दोस्तों, एक्स्ट्रा चीज़ें हैं यहाँ पे, जैसे कि परसिस्टेंट नोटिफिकेशन, ऑटो डीएक्टिव, ये सारी नोटिफिकेशन आप खुद चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो ओवरऑल ये एप्लीकेशन फ्री में भी अच्छे से काम करती है और अगर आप प्रो खरीदते हैं तो प्रो भी अच्छे से काम करती है। ओके दोस्तों, तो आप यूज़ करके देख सकते हैं इस एप्लीकेशन को, काफ़ी कूल है ये एप्लीकेशन। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।